Everyone welcome to FUN AND LEARN SCHOOL. बच्चों आज हम पढ़ेंगे कक्षा पाँच के क्लास में पाठ पंद्रह, खरगोश और हाथी। ओके बच्चों, चलो किताब को ओपन करो। बच्चों आपने किताब को ओपन किया, पेज नंबर सौ, खरगोश और हाथी। बच्चों ये कहानी है, है ना। चलो हम रीड करते हैं। खरगोश एक छोटा सा जानवर है और हाथी बहुत बड़ा। इस कहानी में खरगोश किस प्रकार अपनी समझदारी से हाथियों से अपनी रक्षा करते हैं, इसका वर्णन है। यह कहानी पंचतंत्र से ली गई है। ओके, चलो कहानी पढ़ते हैं अब हम। एक जंगल में एक सरोवर था। सरोवर मतलब तालाब होता है ना वो। सरोवर के किनारे गीली जमीन थी। वहाँ बहुत से खरगोश रहते थे। खरगोश के बिल जमीन के अंदर थे। वे दिन भर इधर उधर कूदते रहते, नरम नरम घास खाते, रात को अपने घरों में से सो जाते। वे सब बहुत प्रसन्न रहते थे। ओके बच्चों, फिर उसी जंगल में कुछ हाथी आ गए। हाथियों के झुंड में कुछ शरारती हाथी थे। वे अपनी सूंड से छोटे छोटे पेड़ तोड़ देते थे। फिर आगे कहा गया है, पौधे कुचल देते। हाथियों के बच्चे खेल खेल में एक दूसरे से लड़ते। कभी एक छोटा हाथी नीचे होता तो कभी दूसरा। हाथी पानी से बहुत प्यार करते थे। वे सूंड में पानी भर भर कर नहाते, फिर सरोवर के किनारे मिट्टी में लौटते। नरम जमीन उनके भार से दब जाती और साथ ही कई खरगोश पानी भी पा, पर, परिवार भी दब जाते। इससे खरगोश बहुत दुखी थे। ओके बच्चों, फिर आगे देखते हैं। फिर खरगोश के सरदार ने एक उपाय सोचा। कुछ चुने हुए खरगोश के साथ वह हाथियों के सरोवर के पास गया। कुछ दूरी पर बैठकर खरगोश के सरोवर ने अपने अगले पांव उठाए। उसने उन्हें हाथ जोड़कर नमस्कार किया। हाथी ने सूंड उठाकर नमस्कार का उत्तर दिया। खरगोश सरदार बोला, हम चांद के भांजे हैं। चांद में आप हमारे भाई बंधुओं को देख सकते हैं। हमारे कुछ भाई धरती पर रहने आए हैं। मामा रोज सरोवर में आते हैं, हमसे मिलते हैं। वे आपस आपसे नाराज है। हाथी बोला, क्या? क्यों नाराज है? हमने क्या किया है? खरगोश बोला, सरोवर के समीप नरम मिट्टी में सुराख कर हमने अपने घर बनाए हैं। आपके आने से सुराख दब गए, जिसे चंदा मामा के बहुत से भांजे दब गए, इसलिए वे आपसे बहुत नाराज है। खरगोश आगे बोला, वे रात को सरोवर में आएंगे और उन्हें यह देखकर अच्छा नहीं लगेगा।
रात हुई, पूर्णमासी का चाँद निकला, हवा तेज सी। सरोवर में हल्की हल्की लहरें उठ रही थी। चाँद लहरों के साथ साथ ऊपर नीचे हो रहा था। हाथी और खरगोश वहाँ पहुँच गए। खरगोश बोला, देखिए महाराज, चंदा मामा गुस्से से कांप रहे हैं। आप जल्दी यहाँ से दूर चले जाए। लगता है मामा बहुत नाराज हो रहे हैं। हाथियों के सरदार ने अपने झुंड की तरफ देखा, सभी डर गए हैं। सरदार ने अपनी सूंड ऊपर उठाई, सभी हाथियों ने ऐसा ही किया। अब सरदार बोला, चमकते हुए चाँद को हमारा नमस्कार। हम अपनी गलती मानते हुए आपसे क्षमा मांगते हैं। आप हमें क्षमा करें। हम अभी दूसरे जंगल में चले जाते हैं। अब ऐसा काम नहीं करेंगे जिससे दूसरों को तकलीफ हो। तो जो आपको भी ऐसा ही काम करना चाहिए जिससे दूसरों को तकलीफ नहीं पहुँचे। अब इसके शब्दार्थ देखते हैं हम। सरोवर मतलब झील, परिवार का एक घर में रहने वाले लोग, बंधु मतलब भाई, कुचलना मतलब दबाना, समा मतलब माफी, सुराख मतलब छेद, पूर्णमासी जिस रात चाँद गोल होता है, भांजा मतलब बहन का लड़का, और समीप मतलब नजदीक, मुहावरे गुस्से से कांपना मतलब क्रोधित होना। इस कहानी में तीन चित्र दिए गए हैं, हर एक चित्र के संदर्भ में वर्णन कीजिए। तो बच्चों आप चित्र देखना और उसके संदर्भ में वर्णन करना। मुहावरे के वाक्य प्रयोग के बारे में सही विकल्प चुनिए। फूला न समाना तो अत्यंत खुश होना। हर्ष परीक्षा में अनुत्तीर्ण होने के कारण फूला न समाया। मोनाली स्कूल में नम, प्रथम नंबर आई, इसलिए वह फूली न समाया मतलब बहुत खुश हो गई। सेठ पाना चंद की जायदाद लुट गई, इसलिए वे फूले न समाये। फिर ऊँचे चढ़ना मतलब प्रगति करना, उसी पर अभिवादन मतलब सत्कार करना, है ना बच्चों। फिर चित्र देखकर कहानी कहो। तो कछुआ खरगोश के बीच में स्पर्धा हुई, खरगोश तेज दौड़ रहा है। तो बच्चे चित्र देखना और ये कहानी आप पढ़ना। फिर ये प्रश्न के उत्तर, खरगोश के बिल कहाँ थे? तो बच्चों बच्चों हमने कहानी पढ़ी, खरगोश के बिल कहाँ थे? तो खरगोश के बिल खरगोश के बिल जमीन पर थे, जमीन के अंदर थे। फिर दूसरा प्रश्न, खरगोश का सर, सरदार क्या बोला? तो खरगोश का सरदार ने बोला, हम चाँद के भांजे हैं, मामा रोज सरोवर में हमसे मिलने आते हैं, वे आपसे नाराज है। ओके, फिर है पूर्णमासी का चाँद कैसा है? तो इसका उत्तर है पूर्णमासी का चाँद गोल और अधिक तेज वाला है। फिर है बच्चों, तालाब में क्या दिखाई दे रहा है? तालाब में क्या दिखाई दे रहा है? तो तालाब में चाँद दिखाई दे रहा है जो लहरों के साथ साथ ऊपर नीचे हो रहा है। चंदा मामा से माफी कौन मांग रहा है? तो चंदा मामा से माफी हाथियों का सरदार मांग रहा है। फिर ये मातृभाषा में अनुवाद कीजिए। सरोवर के किनारे गीली जमीन थी, तो इसको हम क्या है? સરોવરના કિનારે ભીની જમીન હતી। हमें चाँद के भांजे हैं, तो અમે ચંદ્રના ભાણેજ છીએ। हाथी के झुंड में कुछ शरारती हाथी थे, તો હાથીઓના ટોળામાં કેટલાય તોફાની હાથી હતા। खरगोश के सरदार ने एक उपाय सोचा, તો સસલાના સરદારે એક ઉપાય વિચાર્યો। फिर बच्चों, संदर्भ पुस्तक पढ़कर पता करो और लिखो कि पूर्णमासी कब होती है और अमावस्या कब होती है। तो बच्चों, प्रत्येक भारतीय माह के शुक्ल पक्ष के अंत में पूर्णमासी होती है और इस दिन चंद्रमा पूर्ण गोल होता है। प्रत्येक भारतीय माह के कृष्ण पक्ष अंत में अमावस्या होती है, इस दिन चंद्रमा दिखाई नहीं देता है। फिर ओके बच्चों, ये हमारे इसने प्रश्न उत्तर थे, चैप्टर का हमने कहानी को पढ़ा, तो आप भी इसको देखना कहानी को और इस कहानी को अपनी हिंदी के नोटबुक में लिखना। और बच्चों, इस प्रश्न उत्तर को मैंने इसके उत्तर तो बता दिए, पर आपको लिखना हो तो अपनी आइडल की किताब में कल इसकी मैं पीडीएफ भेजूंगी, पीडीएफ में से देख देख के इसके प्रश्न उत्तर आप लिख देना। ओके बच्चों, बाय बाय।